बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, this is Amna and today we will discuss about Atlantic Ocean. आज की वीडियो में बहुत ज़्यादा आप लोगों को फैक्ट्स सुनने को मिलेंगे Atlantic Ocean से रेलिवेंट। तो सबसे पहले थोड़ा सा इंट्रोडक्शन कि Atlantic Ocean है क्या, क्या इसकी सिग्निफिकेंस है वो हम जानते हैं। Atlantic Ocean is the second largest ocean of the world. ठीक है, दुनिया का दूसरे नंबर पर सबसे बड़ा जो समंदर है वो कौन सा है? Atlantic Ocean है। ये आपके एमसीक्यूज भी आ सकता है। ठीक है, कितना एरिया इसने कवर किया हुआ है? दस करोड़ चौंसठ लाख साठ हज़ार स्क्वायर किलोमीटर का एरिया इसने कवर किया हुआ है। आप समझें कि जो ज़मीन की सरफेस है उसका पूरा का जो पूरा जो एरिया है उसमें से ट्वेंटी परसेंट एरिया पर ये जो Atlantic Ocean है ये मौजूद है। ठीक है, twenty nine percent of the earth's water surface area. अगर आपकी ज़मीन पर हंड्रेड परसेंट फ़र्ज़ करें पानी है या सेवेंटी परसेंट पानी, उसमें से ट्वेंटी नाइन परसेंट जो पानी है वो Atlantic Ocean का है। ठीक है, अच्छा जी, आप ये समझें it's half of the size of Pacific Ocean. ठीक है, पैसिफिक ओशन का अगर हम हाफ कर दें तो आपका Atlantic Ocean का साइज़ आपको पता चल जाएगा। Atlantic Ocean एस शेप्ड होता है। ठीक है, अगर मैप पे मैं आपको दिखाऊं तो ये एस शेप होगा और ये नैरो होगा। ये मैं आपको ज़रा दिखाई देती हूँ। ये देखें जी, ये आपके सामने आ गया Atlantic Ocean और मैप पे ये देखें इस, ठीक है, इस तरह नजर आएगा, एस शेप में ये आपको इस तरह नजर आएगा। Clear? It experiences highest tides in the world, nearly fifty feet high. अगर मैं Atlantic Ocean की वेव्स की बात करूं, ठीक है, तो उसकी लेंथ कितनी है जी? फिफ्टी फीट। मतलब कि फ़र्ज़ करें कि एक जो नॉर्मल इंसान है वो फाइव फीट का होता है, ठीक है, और एक जो लहर है इस समंदर की उसकी हाइट कितनी है? फिफ्टी, ठीक है, मतलब कि उससे दस गुना ज़्यादा अच्छी खासी ये हाइट है। ठीक है, अच्छा, अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैंने आइसबर्ग लिखा हुआ है। ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है Atlantic Ocean का। उसको अंडरस्टैंड करने से पहले आपको आइसबर्ग को अंडरस्टैंड करना ज़रूरी है। आइसबर्ग क्या होता है? देखिए, आइसबर्ग होता है जी ice that broke off from glaciers more than fifteen meter long and it floating in open water. एक तरह की बर्फ़ ही होती है जो कि किसी ग्लेशियर से अलग हुई होती है, ठीक है, और कितनी लंबी होती है? फिफ्टीन मीटर लंबी होती है और ओपनली ये पानी में मूव कर रही होती है। ठीक है, और ये समटाइम बहुत ज़्यादा डेंजरस भी साबित होती है, जैसे कि जो आपकी Titanic ship थी, ठीक है, वो भी Atlantic Ocean के आइसबर्ग से टकरा कर डिस्ट्रॉय हो गई थी। कब? नाइनटीन ट्वेल्व में। ठीक है, यहाँ पे मैंने लिखा हुआ है the Titanic struck an iceberg near Newfoundland Canada into the North Atlantic Ocean in nineteen twelve. ठीक है, ये बड़ा इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज है, आपका आ सकता है ये एमसीक्यूज।
अच्छा, उसके बाद है जी first ocean to be crossed by airplane and ship, ठीक है। देखिए ऐसा तो नहीं था ना कि जो जहाज़ थे वो मतलब कि आराम से उड़ने लग पड़े थे, हर चीज़ का एक एक्सपेरिमेंट होता है। बिल्कुल इसी तरह जब जहाज़ को पहली दफ़ा दुनिया में उड़ाया गया किसी समंदर के ऊपर से, तो वो Atlantic Ocean था, ठीक है। Atlantic Ocean से गुजारा गया किसी भी जहाज़ को, ठीक है। और शिप भी पहली दफ़ा इसी समंदर के ऊपर से गुजारी गई थी, ठीक है। अच्छा, उसके बाद है जी ये जो ये बड़ा इंपॉर्टेंट यहाँ पे मैंने एक फैक्ट लिखा हुआ है कि Atlantic Ocean जो सा है, ठीक है, इसमें दुनिया का सबसे बड़ा आइलैंड मौजूद है। और दुनिया का सबसे बड़ा आइलैंड कौन सा है, मैंने इससे लास्ट वाली वीडियो जब मैंने आर्कटिक ओशन डिस्कस किया था तब मैंने आप लोगों से डिस्कस किया था। तो ये छोटी छोटी चीज़ें याद रखा कीजिए। तो दुनिया का सबसे बड़ा जो आइलैंड है वो है Greenland island, that is located in the Atlantic Ocean, ठीक है। ओके जी, ये सारे के सारे आपके एमसीक्यूज हैं, एक इंट्रोडक्शन है। अच्छा, अब आप लोगों के सामने ये कुछ मैप्स हैं, इन मैप्स को हम बाद में समझेंगे, पहले हम आ जाते हैं यहाँ पर लोकेशन पे आ जाते हैं। लोकेशन Atlantic Ocean की कहाँ पर है, ठीक है। इससे भी पहले मैं आप लोगों को एक वर्ल्ड मैप दिखा देती हूँ। ये देखिए जी, ये आप लोगों के सामने एक वर्ल्ड मैप है, होपफुली आप लोगों को नज़र आ रहा होगा। मैंने यहाँ पे वो डायग्राम लिए जो कि कलरफुल और आप लोगों को नज़र आए, ठीक है। अच्छा जी, तो ये आपके सामने है जी दुनिया के सारे के सारे oceans, ठीक है। अगर आप लोग देखो तो ये आप लोगों का पैसिफिक ओशन है, ठीक है, और यहाँ पर आप लोगों का Atlantic Ocean है, ये एस शेप ये जो बना हुआ है ये आपका Atlantic Ocean है, ठीक है। फिर इसके ऊपर ये आपका सारे आर्कटिक ओशन आ जाएगा और नीचे ये एंटार्क्टिका, अगर आप लोग देखो ये एंटार्क्टिका है यहाँ पर, ये एंटार्क्टिका आपने याद रखना है क्योंकि अभी आगे एक स्लाइड में मैं आप लोगों को एंटार्क्टिका ज़रा बताऊंगी, ठीक है। तो एंटार्क्टिका याद रखना है कि साउथ अमेरिका के नीचे एंटार्क्टिका, ठीक है। देन यहाँ पे इंडियन ओशन आ जाएगा, ठीक है, और यहाँ पे फिर पैसिफिक ओशन आ जाएगा। ये तो oceans देख लिए, प्लस यहाँ पे कॉन्टिनेंट्स भी आप देख लीजिए कि यहाँ पर आप लोगों का क्या आ जाएगा, अमेरिका आ जाएगा, ऊपर की तरफ नॉर्थ अमेरिका, नीचे साउथ अमेरिका, ठीक है। फिर उसके बाद यहाँ पर आप देखिए अलग से कॉन्टिनेंट यूरोप एंड अफ्रीका है, ठीक है, और नीचे यहाँ पे क्या है जी, एंटार्क्टिका है। तो ये एक ओवरव्यू था। अब हम ज़रा जो आपका Atlantic Ocean है उसकी ज़रा हम लोग देख लेते हैं कि उसकी लोकेशन कहाँ पे है, ठीक है। अगर ये सारे के सारे oceans एंड कॉन्टिनेंट्स हैं तो जो आर्कटिक ओशन है ना, ठीक है, उसकी लोकेशन ये है, ठीक है। पैसिफिक ओशन ये यहाँ पे पैसिफिक, यहाँ पे इंडियन, यहाँ पे आर्कटिक और अटलांटिक यहाँ पर, ठीक है। अच्छा, अब अलग से मैप में सिर्फ हम लोगों ने Atlantic Ocean को देखना है। जैसे कि यहाँ पे लिखा हुआ है जी, अगर हम लोग मैप में वेस्ट साइड पर देखें, ठीक है, तो आपको क्या नज़र आएगा, Atlantic Ocean is located the continents of North and South America to the west, ठीक है। वेस्ट साइड पर अगर हम देखें तो Atlantic Ocean के वेस्ट साइड पे आपको नॉर्थ एंड साउथ अमेरिका नज़र आएगा। जैसे कि ये देखिए, ये आपका Atlantic Ocean, और अगर हम ये वेस्ट साइड पर देखें तो हमें नॉर्थ और साउथ अमेरिका नज़र आएगा, ठीक है। अगेन इसको थोड़ा हाईलाइट करती हूँ, ये Atlantic Ocean, ठीक है, और ये आपका वेस्ट पे का क्या नज़र आ रहा है, North America and South America, clear. East पर, ठीक है, ईस्ट में आपको दो कॉन्टिनेंट्स नज़र आएंगे, यूरोप एंड अफ्रीका, ठीक है। इसको भी ज़रा मैप में हम देख लेते हैं जी। यहाँ पर ये वेस्ट था, ये ईस्ट, ठीक है। अगर Atlantic Ocean के ईस्ट में हम देखें तो दो कॉन्टिनेंट्स हैं, यूरोप एंड अफ्रीका, ठीक है। इसका मैप बहुत इजी टू अंडरस्टैंड है। अच्छा जी, नेक्स्ट नेक्स्ट है जी, अगर हम नॉर्थ में देखें तो हमें आर्कटिक ओशन नज़र आएगा, ठीक है। अगर हम साउथ में देखें तो हमें क्या नज़र आएगा जी, एंटार्क्टिका, ठीक है, जो मैंने भी आप लोगों को पहले वर्ल्ड मैप में दिखा दिया है। अगेन हम यहाँ पर चलेंगे, ये Atlantic Ocean, इसके ऊपर ये क्या है जी, नॉर्थ, नीचे अगर देखें तो साउथ, नॉर्थन साइड पे ये सारा का सारा आपको क्या नजर आएगा, आर्कटिक ओशन, नीचे क्या आ जाएगा, एंटार्क्टिका आ जाएगा, ठीक है। तो ये एक बहुत ही सिंपल और इजी वे में मैंने आपको मैप समझा दिया। अब हम चलते हैं जी आगे। Now what is the key difference between North Atlantic and South Atlantic? ये देखिए, इस मैप में मैं चलती हूँ देख दोबारा। ये जो Atlantic Ocean है आपका, इसको डिवाइड कर दिया है किसमें, north Atlantic Ocean में एंड south Atlantic Ocean में, ठीक है। और दोनों में क्या है, थोड़ा फ़र्क है। इसको एक ही ocean कंसिडर किया जाता है, लेकिन नॉर्थ अटलांटिक और south Atlantic Ocean में कुछ की डिफरेंसेस हैं, उनको हम ज़रा देख लेते हैं। सबसे पहले साउथ अटलांटिक, इनकी ज़रा लोकेशन देखते हैं। South Atlantic Ocean located between the continents of Africa and South America, ठीक है। साउथ अटलांटिक कहाँ पे है जी, कौन से कॉन्टिनेंट्स में, अफ्रीका में और साउथ अमेरिका में है, ठीक है। ज़रा देखिए मैप में जल्दी से, ये देखिए जी आपके सामने, ये आ गया आपका मैप, ये आ गया आपका साउथ अटलांटिक आ गया, ठीक है, ये आपका अफ्रीका और ये आपका क्या आ जाएगा, अमेरिका आ जाएगा, ठीक है। कौन सा अमेरिका, साउथ अमेरिका आ जाएगा, ठीक है। थोड़ा सा आगे चलते हैं, यहाँ पे भी देख लेते हैं। ये देखें जी, यहाँ पे ज़्यादा क्लियर नज़र आ रहा है अगर आप देखें तो। यहाँ पर South America, sorry South Atlantic Ocean, एक तरफ कॉन्टिनेंट कौन सा है अफ्रीका, दूसरी तरफ कॉन्टिनेंट कौन सा है साउथ अमेरिका, ठीक है। इसी तरह अगर हम लोकेशन देखें north Atlantic Ocean की, ठीक है, नॉर्थ अटलांटिक की, ठीक है, तो इसके भी एक तरफ कौन सा कॉन्टिनेंट है यूरोप, और दूसरी तरफ क्या है जी, दूसरा कॉन्टिनेंट है नॉर्थ अमेरिका, ठीक है। यही यहाँ पे इनकी लोकेशन लिखी हुई है।
अगर मैं इनके क्लाइमेट की बात करूँ तो South Atlantic is warmer than North Atlantic, ठीक है। आपको पता है कि जो नॉर्दर्न रीजन है आपकी ज़मीन का वो क्या ठंडा है, ठीक है। दैट्स वाई जो आपका नॉर्थ अटलांटिक रीजन होगा वो क्या होगा, ठंडा होगा, ठीक है। उसके कंपेयर में जो साउथ अटलांटिक रीजन है आपका, साउथ Atlantic ocean रीजन है जो आपका, उसमें क्या होगा, उसमें आ, उसके north Atlantic ocean की निस्बत वो क्या होगा, थोड़ा सा गर्म होगा, ठीक। South Atlantic is less populated and developed, ठीक है। जो साउथ अटलांटिक है वहाँ पे इतनी आबादी नहीं है लेकिन वो डेवलप है, ठीक है। कौन कौन सी स्टेट्स इसमें आ जाएंगी, ब्राज़ील आ जाएगा, एंगोला आ जाएगा एंड साउथ अफ्रीका, ठीक है। और इनकी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट जो कोस्ट लाइन्स हैं वो आ जाएंगी, ठीक है। north Atlantic ocean की अगर हम बात करें, ठीक है, वो पॉपुलेटेड है, डेंसली पॉपुलेटेड, बहुत ज़्यादा आबादी है वहाँ पर, लेकिन आ, उसके साथ साथ वो हाईली डेवलप्ड भी है, ठीक है। अगर हम देखें तो ये ये यहाँ पे कौन कौन से आपको स्टेट्स मिलेंगी, यूएस, कनाडा, यूके और बहुत सी यूरोपियन स्टेट्स यहाँ पे आपको मिलेंगी, ठीक है। अच्छा, North Atlantic has important maritime traffic, trade routes and economic activities, ठीक है। अगर हम लोग देखें मैप में तो जो नॉर्थ Atlantic ocean है, ठीक है, वहाँ पे आपको बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट ट्रेड रूट्स मिलेंगे, चॉकिंग पॉइंट्स मिलेंगे, ठीक है। अब ये जो ट्रेड रूट्स हैं इसके थ्रू क्या होता है जी, आप बहुत सी इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ कर सकते हैं, ठीक है, ट्रेड कर सकते हैं, इसमें शिपिंग आ जाएगा, फिशिंग आ जाएगा, ऑफ शोर ऑयल आ जाएगा एंड गैस प्रोडक्शन आ जाएगा, ठीक है। तो ये आपको मैंने एक डिफरेंस की डिफरेंस बता दिया है नॉर्थ और साउथ का, ठीक है। अच्छा, उसके बाद हम देखते हैं यहाँ पर कि कौन कौन से आइलैंड्स और कौन कौन से आर्किपेलागोस हैं। सबसे इम्पोर्टेंट यहाँ पे bermuda triangle, जिसका हमने बहुत सुना हुआ है, अलग से एक वीडियो बनाऊंगी bermuda triangle पे, अभी इसको हम डिस्कस नहीं करेंगे, ठीक है। तो bermuda bermuda यहाँ पर प्रेजेंट है Atlantic Ocean में। British Isles, the Azores, Canary Island, Falkland Island और बहुत से दूसरे आइलैंड्स यहाँ पर मौजूद हैं, ठीक है। अच्छा, और अगेन वही क्वेश्चन है, सबसे बड़ा आइलैंड कौन सा है, जल्दी से रिकॉल करें, ग्रीनलैंड, ठीक है। अच्छा जी, अब Atlantic Ocean के कुछ बहुत इंपॉर्टेंट चौक पॉइंट्स भी हैं। चौक पॉइंट्स कौन कौन, जैसे कि स्ट्रेट ऑफ जिब्राल्टर, जैसे कि English Channel, जैसे कि पनामा कैनल, ये इतने इंपॉर्टेंट हैं कि एक ocean को दूसरे ocean से जोड़ते हैं, एक कॉन्टिनेंट से दूसरे कॉन्टिनेंट में आपकी ट्रेड हो सकती है और पूरे के पूरे दुनिया के कॉन्टिनेंट्स आपस में कनेक्ट हो सकते हैं, ठीक है। ये बहुत इंपॉर्टेंट चोक पॉइंट्स हैं और इस पर आपके क्वेश्चंस आ भी सकते हैं। ये हम डिस्कस करेंगे इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में। If you have any question do write your questions in comment section below and hit the like and subscribe button if you haven't yet. मिलते हैं जी नेक्स्ट हॉट इशू के साथ। अंटिल then मुझे अपनी दुआ में याद रखिएगा। स्टे ट्यून्ड एंड अल्लाह हाफिज़।